अब तक हमने जितने भी भैरवी मंदिरों की स्थापना की है, ये वाला उनसे थोड़ा अलग है हमने तीसरे नेत्र को बहुत ज़ादा तीवर बनाया है देवी के यहां के रूप का जुकाव मुक्ति की ओर आगे बढ़ने की ओर जादा है ना के सिर्फ भौते खुशाली की ओर पिछले 12 से 1500 सालों में देवी का ऐसा रूप बहुत ही दुरलब है जो की मरकरिया पारे पराधारित हो देवी के रूप हैं ऐसे लिंग हैं जो की मरकरिया पारे पराधारित हैं इस तरह के मूलभूत तत्मों के मंदिर भी हैं पर देवी का ऐसा कोई रूप नहीं है ऐसा रूप जिसका आधार मरकरी का हो तो ये एक अनोखा पहलू है इस मरकरी को जिस तरह से जमाया गया है ये आसानी से 3600 से 40 या 45 या शायद 4800 साल तक बना रहेगा और ये पिछले तीन महिने से ज़्यादा समय से एक विशेश प्रक्रिया से एक बेहत तीवर प्रक्रिया से गुजर रही है और इसमें मुखिरूप से मैं खुद और भारत और नेपाल की कुछ जिवा महिलाओं ने इसको संभव बनाने के लिए इसमें हिस्सा लिया है इन पर बहुत काम किया गया है जैसी ये अभी हैं इन्हें यहां तक लाने में बहुत काम होई है एक और पहलू है ये कलश पांच कलश उपर हैं तीन ठीक यहां है एक बिल्कुल ठीक देवी के उपर है और एक सामने बाहरी मंडप में है तो इन तीनों को हम जमी हुई मरकरी आप बारे से उरजानवित करेंगे ये एक ऐसा पहलू है जो बाकी भैरवी रूपों से जिने हमने इस्थापित किया है उनसे थोड़ा अलग है यानि कि हमने तीसरे नेत्र को बहुत जादा शक्तिशाली बनाया है तो देवी के इस रूप में करुणा से जादा तीवरता है मेरा ख्याल है हाँ नेपाल में आप लोग प्रेम और करुणा में थोड़ा जादा ही गोते लगा रहे हैं तो मुझे लगा आपको थोड़ी तीवरता की जरूरत है जो आपको प्रज्वलित कर दे तो ये चलेगा ना आप नेपाली लोगों को देवी के इस रूप का जुकाओ मुक्ति की और आगे बढ़ने की और जादा है ना कि सिर्फ भाते खुशाली की और इस रूप को इसी मकसद के लिए बनाया गया है देवी का मकसद आपको जीवन के प्रतिसम वेदनशील बनाना है ना कि समाजिक विचार धाराओं या फिलोसफी या शास्त्रों के प्रतिसम वेदनशील बना नहीं जीवन के प्रतिसम वेदनशील बना नागनागम आश्रये हम ताकि आप अपने अस्तित्व का महत्व जान पाएं ना कि उसका जवाब करते हैं या नहीं करते ना कि आपको इसका उप्योग करना ही चाहिए नमस्काव अध्भुत था शब्दों में बया नहीं किया जासा मैंने ऐसा अनुभव जीवन में पहले कभी नहीं किया है देवी ने मुझे एक नया जीवन दिया मुझे एक नहीं किया है सुने में जो अभी आपसे कहने वाला हूँ यहां मैंने अभी किसी से कहा नहीं है क्योंकि एक स्विकार करने का दिने इसले में बता रहा हूँ कि आप लोग इस अभुद्देश में और कई चीज़ों को पुनर जीवित करेंगे मैं यह देखना चाहता हूँ कि नेपाल की युवा पिढ़ी और खास तोर से युवा महिलाएं इस आयाम का उपियोग करें और अगर आप इसका उपियोग करना जानते हैं तो देवी आपके लिए उन संभावनाओं को खोल देगी जिनके आपने कल्पना भी नहीं कियोगी भेरवी वो हैं कि अगर आप इनका उपयोग कर पाएं तो जीवन के हर पल को उमंग से भरा और अद्भुत बनाना एक जीती जाक्ती संभावना होगी। भेरवी को अपने दिलों में ले जाईए और अपने भीतर देवी को खिलने दीजिए।